आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Kurukh Exams Oraon TV Jh में। आज की क्लास में हम लोग क्या करने वाले हैं, आज की क्लास में हम लोग 25 क्वेश्चन का एक मिनी सेट करने वाले हैं। ठीक, मिनी सेट मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि इसमें मैंने हर सेक्शन से क्वेश्चन उठाया है, जैसे कि आपका हो गया उराँव साहित्यकार, ठीक है, व्याकरण हो गया आपका, डंडी हो गया, खीरी हो गया, तो इन सभी से मैंने 25 क्वेश्चन लिया है। तो आप लोग इसका पहले तो जो भी मैं, जो भी हम लोग क्वेश्चन करेंगे उसका आप लोग पहले खुद से आंसर करने की कोशिश कीजिएगा, उसके बाद उसे टैली करिएगा, ठीक है। और जो भी आपका स्कोर होगा वो आप लोग मुझे कमेंट में टाइप करके भेजिएगा, ठीक है। तो इससे आप लोग ये भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो आपका प्रैक्टिस चल रहा है, आपका जो तैयारी चल रही है वो कैसे चल रही है, तो इससे आपको ये भी अंदाज़ा लग जाएगा। चलिए, तो क्वेश्चन बहुत सिंपल भी नहीं है और बहुत टफ भी नहीं है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगी, हमारे मोबाइल ऐप Oraon TV Jh में आपको JSSC cgl, jmscce, JTP, TCCE इन तीनों एग्ज़ाम का kurukh paper का कोर्स मिल जाएगा। इन तीनों एग्ज़ाम का सिलेबस सेम है kurukh language का, और हमारे कोर्स का प्राइस भी ज़्यादा नहीं है अभी, तो जल्दी ले लीजिए इसे और अपनी तैयारी जल्दी शुरू कर दीजिए। चलिए, तो पहला क्वेश्चन शुरू करते हैं। बेलस लूरमलका देवानासिन एन्देर आलो ओन्द्रआ गे आइनका रहचस। तो राजा लूरमलका दीवान को क्या सामान, क्या क्या सामान लाने के लिए कहा था, ठीक है, क्या सामान लाने के लिए कहा था। ऑप्शन नंबर ए देखिए उर्मी एम्बा, या ऑप्शन नंबर बी उर्मी जिया, या ऑप्शन नंबर सी बेईमान, या ऑप्शन नंबर डी मइता उर्मी। चलिए आप लोग इसे टिक कीजिए और आप लोग जब मैं बताऊंगी तब आप लोग उसे टैली कर लीजिएगा। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों ने आंसर टिक कर लिया होगा। तो जो राजा है ना, राजा, राजा लूरमलका दीवान से चार चीज़ें लाने के लिए कहता है, ठीक है। तो पहला तो आपका था उर्मी एम्बा, उर्मी एम्बा भी लाने के लिए कहता है, उर्मी जिया भी लाने के लिए कहता है और बैमान भी लाने के लिए कहता है। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी, ये तीनों ही लाने के लिए बोलता है, लेकिन चार चीज़ लाने के लिए कहा था, ठीक है। तो यहाँ पर जो एक नहीं लिखा गया है उसे आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा कि वो कौन सा वाला सामान था, ठीक है। तो चार सामान लाने के लिए राजा कहा था लूरमलका दीवान को। चलिए, तो इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर डी। आप लोग अपना पॉइंट ना कमेंट में भी बताया कीजिए। चलिए, तो ऑप्शन नंबर, चलिए अब दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। एन निंगा पोथी हिंदकन एका नन्तउद तली तिंगा।
एन निंगा पोथी ख़िंदकन, यानी कि इस वाले जो सेंटेंस में कौन सा वाला आपका कारक है। नन्तुद मतलब कारक ही होता है ना, नन्तुद। तो कौन सा वाला यहाँ पर कारक का इस्तेमाल किया गया है? पहला देखिए मंतू नन्तुद है, या दूसरा देखिए अदिति नन्तुद है, या अदिनु नन्तुद है, या अदिगे नन्तुद है। चलिए, तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों ने इसका टिक कर लिया होगा। इसका आंसर होगा आपका अदिगे नन्तुद, है ना। तो एन निंगा पोथी ख़िंदकन, इसमें अदिगे नन्तुद है। चलिए, उसके बाद थर्ड वाला देखिए, अब आया आपका नाटक खल्ली अयंग लीला नू ख़द्दर गही एन्देर नामे तली, यानी कि यहाँ पर बच्चों का खल्ली अयंग जो नाटक है उसमें बच्चों का नाम क्या है। ऑप्शन नंबर ए देखिए गोलू मोलू, ऑप्शन नंबर बी सुनू मुनू, ऑप्शन नंबर सी सोमरा मंगरा, या ऑप्शन नंबर डी बड़का छोटका। तो इसका आंसर है आपका सोनू मुनु, सुनू मुनू, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट होगा। चलिए, चलिए तो फोर्थ क्वेश्चन देखिए, ख़ुयु पचगिस गही एवंदा ढिबा गही लॉटरी लक्की रहचा। अच्छा, यहाँ पर मैं आप लोग को एक बात बताना चाहूँगी कि अगर एग्जामिनर क्वेश्चन हार्ड मतलब कि बनाना चाहे तो वो वहाँ पर बताएगा नहीं कि वो किस कहानी का है, ठीक है। वहाँ पर कैरेक्टर का नाम दे दिया जाएगा, जैसे कि यहाँ मैंने दे दिया है ख़ुयु पचगिस, ठीक है। तो अब ये किस कहानी का है ये यहाँ पर मैंने यहाँ बताया नहीं। तो ख़ुयु पचगी का कितने रुपए का लॉटरी लगा था? तो ऑप्शन नंबर ए देखिए 1 करोड़, ऑप्शन नंबर बी 1 लाख, या ऑप्शन नंबर सी 2 लाख, या ऑप्शन नंबर डी 15 लाख। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए 1 करोड़। तो ख़ुयु बूढ़ा का 1 करोड़ का लॉटरी लगा था, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 5 देखिए, सोना एका पिंजका हिके तेंगा। सोना एका पिंजका हिके तेंगा। ऑप्शन नंबर ए देखिए मनगुन पिंजका, ऑप्शन नंबर बी दरब पिंजका, ऑप्शन नंबर सी गैरहा पिंजका, या ऑप्शन नंबर डी गोठ पिंजका। तो इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी दरब पिंजका, ठीक है। तो सोना आपका दरब पिंजका का उदाहरण है। चलिए आगे देखते हैं। अब ये है आपका 6 नंबर का क्वेश्चन, नौरी तम्बस गही एन्देर नामे हिके। नौरी तम्बस गही एन्देर नामे हिके। नौरी के पिता का नाम क्या है? ऑप्शन नंबर ए देखिए बिरसू, ऑप्शन नंबर बी देखिए कर्मा, या ऑप्शन नंबर सी देखिए फगुआ, या ऑप्शन नंबर डी खदिया। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। ये जो नौरी तम्बस, नौरी आपका भरिया जो नाटक है उसमें नौरी आपका एक नायिका है, ठीक है, नायिका है। और नौरी के पिता का नाम क्या होता है? खदिया, ठीक है। चलिए तो सातवां क्वेश्चन देखिए, डॉक्टर हरि उरांव एका विषय नु स्नातक नंजस, ठीक है, यानी डॉक्टर हरि उरांव ने किस विषय में उन्होंने स्नातक किया था? तो ऑप्शन नंबर ए है आपका अर्थशास्त्र, ऑप्शन नंबर बी कुड़ुख, या ऑप्शन नंबर सी विज्ञान, या ऑप्शन नंबर डी कला। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों ने इसका आंसर टिक कर दिया होगा और मुझे लग रहा है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग तो कुड़ुख टिक किए होंगे, है ना। तो कुड़ुख टिक, कुड़ुख आंसर इसका नहीं होगा, इसका आंसर है आपका अर्थशास्त्र। तो डॉक्टर हरि उरांव ने अर्थशास्त्र में स्नातक किया था उन्होंने, अर्थशास्त्र विषय में। चलिए अब आगे चलते हैं। तो इसका आपका ऑप्शन नंबर ए सही है, सातवें का। चलिए आठवां क्वेश्चन देखिए, मुक्कर नु कत्था मनी होले आर एकासे कत्था कछनखरनर बग्गे गनिया नु अदिन तिंगा। ठीक है, तो यहाँ पर आपका बहुवचन में बोला जा रहा है कि जब औरतें आपस में बात करेंगी तो वो बहुवचन में किस शब्द का इस्तेमाल करेंगी। पहला है आपका रांचीय, या ऑप्शन नंबर ऑप्शन बी रांचीर, या ऑप्शन सी रांचियर, या ऑप्शन डी रांचियस। जब औरतें आपस में बात करेंगी तो किस बहुवचन का इस्तेमाल करेंगी, रांचीय का या रांचीर का या रांचियर का कि रांचियस का? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए सही है, रांचिय का इस्तेमाल करेंगी। चलिए नाइन्थ नंबर क्वेश्चन देखिए आप लोग। नाइन्थ नंबर, कुड़खर गही नेग अरा धर्म खीरीनु नेग गही उर्बस अरा नेग अरा नलक गही जोखस नेतलतस। बताइए। ऑप्शन नंबर ए देखिए, ऑप्शन नंबर ए है आपका वही मुखिया, ऑप्शन नंबर बी नैगस, ऑप्शन नंबर सी देवान, या ऑप्शन नंबर डी इन्नुती एकदा हुमला, या इनमें से कोई नहीं। बताइए। तो इसका आंसर होगा, सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी नैगस। ठीक है, तो नैगस इसका सही आंसर है, नैगस। चलिए 10वां क्वेश्चन देखिए, एका बेरी कुड़खर रोह-, रोहतासगढ़ ती छोटा नागपुर बरचर खने आर गही सहारा ने नंजा। ठीक है, मतलब उनकी मदद कब, किसने किया जब छो-, जब कुड़ुख लोग रोहतासगढ़ से छोटा नागपुर आए। तो ऑप्शन देखिए, पहला नंबर कुरु, ऑप्शन बी असुर, ऑप्शन सी मुंडा, या ऑप्शन डी हो। तो उनकी मदद किया था मुंडाओं ने। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी सही होगा, मुंडा। आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी कि अगर आपको पेपर 3 जिसमें आपका जीके, मैथ, साइंस, रीजनिंग, कंप्यूटर है, इसका टेस्ट सीरीज़ आपको exam cluster ऐप में मिलेगा। exam cluster ऐप में अभी इसका प्राइस बहुत कम है, लेकिन कुछ समय के बाद इसका प्राइस बढ़ जाएगा। तो अगर आपको पेपर 3 का टेस्ट सीरीज चाहिए तो exam cluster ऐप को डाउनलोड कर लीजिए प्ले स्टोर से। और अगर आपको इसका क्वालिटी चेक करना है तो उसमें एक डेमो टेस्ट सीरीज़ है, तो आप उसे देख सकते हैं। ठीक है, अगर आपको लेना है तो जल्दी से इसे ले लीजिए।
और इसे परचेज करते वक्त OTJ coupon code use कीजिएगा, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा इससे, ठीक है। चलिए क्लास को आगे बढ़ाते हैं। 11वां नंबर देखिए, ख़ेख़ेल ख़ंजपा गही टूड़ुस ने तलदस। ऑप्शन नंबर A Indrajit Oraon, option number B Dawle Kujur, या option number C doctor Hari Oraon, या option number D doctor Basanti Kumari Kujur. तो इसका आंसर है आपका ख़ेख़ेल ख़ंजपा के जो लेखक है उनका नाम क्या है? इंद्रजीत उरांव। तो यहाँ पर आप लोग एक ट्रिक याद रख सकते हैं कि ख़ेख़ेल ख़ंजपा, मतलब कि इससे हमें क्या पता चल रहा है, यहाँ से आप लोग इसका खेल ले लीजिए, ठीक है। तो खेलोगे तभी जीतोगे, है ना, और इंद्रजीत से जीत ले लीजिए। तो यहाँ पर एक छोटा सा ट्रिक बन सकता है, इससे आप लोग इनके लेखक का नाम याद रख सकते हैं। तो ख़ेख़ेल ख़ंजपा का लेखक कौन है? इंद्रजीत उरांव। खेलोगे तभी जीतोगे। अच्छा, यहाँ पर दौले कुजूर है, तो दौले कुजूर किसके लेखक है? कविता में आपका जूड़ी, जूड़ी कविता है ना, उसी के लेखक है। और आपका डॉक्टर हरि उरांव, तो डॉक्टर हरि उरांव जो है ये छोटा नागपुर के लेखक है, ठीक है। छोटा नागपुर, छोटा नागपुर कविता। और आपका एक परितका जातियर, तो परितका जातियर, ठीक है। तो आपके जो डॉक्टर हरि उरांव हैं वो छोटा नागपुर और परितका जातियर के लेखक हैं। और जो आपका डॉक्टर बसंती कुमारी कुजूर है, इन्होंने आपका नीन जुड़ी कविता को लिखा है, ठीक है। तो दो दौले कुजूर है, दौले कुजूर ने जुड़ी तो लिखा ही है, इसके साथ आपका असारी करम जो आपका कविता है इसको भी लिखा है, असारी करम, ठीक है, जुड़ी। उसके बाद आपका अचरन ची अयंग, ये तीन कविता को इन्होंने लिखा है। और डॉक्टर हरि उरांव छोटा नागपुर लिखे हैं, परितका जातियर लिखे हैं, ठीक है। और जो आपका इंद्रजीत उरांव है ये ख़ेख़ेल ख़ंजपा तो लिखे ही है, साथ में जिया ख़ोंदखरी इन्होंने ही लिखा है, और ख़ेख़ेलन कमआ सोना इन्होंने ही लिखा है, ठीक है। चलिए, तो इसका आंसर जो है, इसका आंसर आपका इंद्रजीत उरांव है, ए नंबर। चलिए आगे चलते हैं। पुनैन ने होचकी रहचा पढ़ाबआ गे, ठीक है, पुनैन ने होचकी रहचा पढ़ाबआ गे। तो ऑप्शन नंबर ए देखिए तम्बस, या ऑप्शन नंबर बी तंगमामुस, या ऑप्शन नंबर सी तंगियो, या ऑप्शन नंबर डी तंगददस। तो पुनई को पढ़ाने के लिए कौन ले गया था? उसके पिता, उसके मामू, उसकी माँ या उसके भैया?
तो इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर B, तंगमामुस। तो पुनई ये आपका अयंग जिया नाटक का कैरेक्टर है, ठीक है, पुनई। और पुनई को पढ़ाने के लिए उसके मामू ले जाते हैं और पुनई पढ़ लिख के बहुत ही अच्छे पद पर मतलब कि आसीन होता है, ठीक है। तो आप लोग उस नाटक को अच्छे से पढ़ लीजिएगा। चलिए, तो 13 नंबर देखिए, बदऊ गही बढ़रना बक एवंदा बरन गही मनी। ऑप्शन नंबर A पंचे, ऑप्शन नंबर B मूंद, ऑप्शन नंबर C एंड़ या ऑप्शन नंबर D नाख। बदऊ गही बढ़रना कहने का मतलब है विधेय का विस्तार। तो ये है आपका, इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर B मूंद, 3, ठीक है। चलिए 14वां क्वेश्चन देखिए, 14 नंबर, असारी डंडी एन्दरा डंडी रई, पर्व त्योहार डंडी, संस्कार डंडी, खेल डंडी, या फिर आपका साहे या गली डंडी। साहे गली डंडी, साहे या गली का मतलब होता है आपका ऋतु, ठीक है, या मौसम के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो असारी जो गाना है वो क्या गाना है? पर्व त्योहार में गाया जाता है या संस्कार में गाया जाता है या खेल डंडी है, खेल गाना है, या फिर आपका साहे डंडी है या गली डंडी है। इसका ऑप्शन है आपका ऑप्शन नंबर D साहे डंडी, यानी कि ये ऋतु संबंधी गाना है असारी डंडी, ठीक है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर D। चलिए क्वेश्चन नंबर 15 देखिए, तोड़ एवंदा बरन गही मनी। ऑप्शन नंबर A नाख, ऑप्शन नंबर B and, option number C मूंद या ऑप्शन नंबर D पंचे। तो इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर B and, ठीक है, एंड़ बरन गही मनी। चलिए आगे चलते हैं, 16 नंबर क्वेश्चन देखिए, एका पोथिन कुँड़ुख़र गही कत्थपंडी बअनर, मतलब किस किताब को उराँव का कत्थपंडी कहा जाता है? ऑप्शन नंबर A देखिए, कुँड़ुख़ ख़ीरी झुम्पा, या ऑप्शन नंबर B कुँड़ुख़ कत्थ डंडी झुम्पा, या ऑप्शन नंबर C लील ख़ोरआ ख़ेख़ेल, या ऑप्शन D इन्नु ती एकदा हूँ मला। तो इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर C लील ख़ोरआ ख़ेख़ेल। तो लील ख़ोरआ ख़ेख़ेल किताब को ही कुँड़ुख़र गही कत्थपंडी हूँ बअनर, ठीक है। चलिए, तो क्वेश्चन नंबर 17 देखिए, 17 देखिए, बगड़ू पचगिस गही एवंदा झन ख़द्दर रहचर, कितने बच्चे थे बगड़ू बुढ़ा के? ऑप्शन नंबर A नाख झन, ऑप्शन नंबर B मूंद झन, ऑप्शन नंबर C and झन या ऑप्शन नंबर D पंचे झन।
तो आप लोगों ने टिक कर दिया होगा। वैसे इस कहानी में बताया नहीं गया था एग्जैक्टली कि बगड़ू बुढ़ा के कितने बच्चे हैं। तो बगड़ू बुढ़ा के कितने बच्चे थे? बगड़ू बुढ़ा के चार बच्चे थे, ठीक है। नाख झन, नाख झन कैसे? क्योंकि आप लोग ठीक से एक बार पढ़िएगा उस कहानी को दोबारा से। वहाँ पर लिखा हुआ था कि दो बेटी को विदा करेंगे तो दो नई बेटियाँ घर में आएंगी, ठीक है। तो क्या कहा गया था उसमें? दो बेटी को जब विदा करेंगे तो दो बेटी आएंगी, मतलब दो लड़के हैं और दो लड़कियां हैं, ठीक है। तो कुल मिलाकर चार हैं। चलिए 18 क्वेश्चन देखिए। मुन्द नू धर्मेस असुरर दरा, यहाँ पर जरा नहीं होगा, यहाँ दरा होगा, दरा लोधरारिन बरजा गे नेकन तैयस। मतलब कि पहले भगवान असुर और लोधराओं को मना करने के लिए किसको भेजे? पहला नंबर देखिए, ऑप्शन नंबर A झगड़ू केरकेट्टा भंडारीसिन, या ऑप्शन नंबर B ढिचुआ मंगरू महतोसिन, या ऑप्शन नंबर C हलुमानसिन, या ऑप्शन नंबर D Menon. तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर B ढिचुआ मंगरू महतोसिन, ठीक है। तो सबसे पहले जो भगवान है वो असुर और लोधराओं को मना करने के लिए ढिचुआ मंगरू महतो को भेजते हैं, ठीक है। उसके बाद दूसरे नंबर पर आपका केरकेट्टा भंडारी को भेजा जाता है, दूसरे नंबर पर, पहले ढिचुआ को भेजते हैं। चलिए, तो 19 नंबर देखिए, पेट गही संगी बक तेंगा। पहला इसका मतलब संगी बक यहाँ बताना है आपको पेट का। तो पहला है आपका धतम, दूसरा है आपका पाली, या तीसरा है आपका फुदना, या चौथा है आपका पलो। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर D पलो, ठीक है। तो पेट का संगी बक क्या होता है? पलो, पेट पलो। चलिए 20वां क्वेश्चन देखिए, बेचन उराँव एकसन कुन्दुरका रहचस? Option A Assam, option number B Bhutan, या ऑप्शन नंबर C Nepal, या ऑप्शन नंबर D Jharkhand. तो बेचन उराँव उनका जन्म कहाँ हुआ था? नेपाल में। ऑप्शन नंबर C सही है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर देखिए 21 देखिए, बिहारी लकड़ा गे साहित्य अकादमी भाषा सम्मान एका चान चिच्चर। तो ये वाला जो क्वेश्चन है ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो किस साल दिया गया था उन्हें साहित्य अकादमी भाषा सम्मान? बिहारी लकड़ा को ये सम्मान दिया गया था। तो ऑप्शन नंबर A देखिए, मतलब कि 2017, या ऑप्शन नंबर B 2004, या ऑप्शन नंबर C 2003, या ऑप्शन नंबर D 2022। कब उनको ये सम्मान दिया गया था बिहारी लकड़ा को? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर B 2004 को उन्हें ये सम्मान दिया गया था।
तो बिहारी लकड़ा को 2004 में मिला था, ठीक है, आपका साहित्य अकादमी भाषा भाषा सम्मान। और एक क्वेश्चन याद रखिएगा, ये अकादमी भाषा सम्मान पाने वाले पहले कुड़ुख साहित्यकार हैं बिहारी लकड़ा, ठीक है। तो इस चीज़ को आप लोग याद रखिएगा कि बिहारी लकड़ा साहित्य अकादमी भाषा सम्मान पाने वाले पहले कुड़ुख साहित्यकार हैं। तो ये क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। और जो दूसरे जो इंसान हैं, 2017 में डॉक्टर निर्मल मिंज को साहित्य अकादमी भाषा सम्मान दिया गया 2017 में, ठीक है। तो 2004 में बिहारी लकड़ा को दिया गया और ये सम्मान पाने वाले पहले कुड़ुख साहित्यकार है बिहारी लकड़ा जी, और 2017 में डॉक्टर निर्मल मिंज को यही सम्मान दिया गया। तो ये दोनों ही क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, भूलिएगा मत, स्टार मार्क कर लीजिए। चलिए, तो क्वेश्चन नंबर 22 देखिए, चिच्च चेप ख़ीरी नू धर्मेस नेकन डमुअन ठोकआ गे आइनका रहचस। Option number A Parvati, option number B ख़द्दस, ऑप्शन नंबर D ख़द्द का ऑप्शन नंबर D Hanuman, Hanuman, ठीक है। तो किसको डमुआ ठोकने के लिए भगवान ने कहा था? इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर D Hanuman. तो हनुमान को डमुआ ठोकने के लिए कहा गया था, लेकिन हनुमान क्या किया, वो आपका तेला खाते खाते भूल गया डमुआ ठोकना, ठीक है, और पूरा आग जो था वो फैल गया। क्वेश्चन नंबर 23 देखिए, उतान बक गही बिरदो बक तेंगा। उतान बक गही बिरदो बक तेंगा। ऑप्शन नंबर A देखिए ओलपो, ऑप्शन नंबर B हुम्बा, ऑप्शन नंबर C fitting या ऑप्शन नंबर D होरना। इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर B हुम्बा। 24 नंबर का क्वेश्चन देखिए, फकीरस सुगियन मुन्दता खेप एकसन ईरियस, है ना, मतलब कि पहली बार सुगिया को फकीर कहाँ देखा? ऑप्शन नंबर A चाह बगान नू, या ऑप्शन नंबर B तंग्है कोठी नू, या ऑप्शन नंबर C ईटा भट्ठा नू, या ऑप्शन नंबर D सुगिया गही एड़पा नू। कहाँ पर सुगिया को पहली बार देखा था फकीर चंद? ये आपका कोड़ा राजी का है, कोड़ा राजी नाटक का। तो ये आपका होगा ऑप्शन नंबर C ईटा भट्ठा नू। तो पहली बार जो फकीर चंद है वो सुगिया को ईटा भट्ठा में देखता है, ठीक है। वहाँ पर आपका करमू धर्मू दोनों ही रहते हैं। फिर फकीर उससे, उन लोगों से पूछता है, मतलब करमू धर्मू दोनों सरदार से पूछता है कि ये कौन है, ठीक है। तो वही लोग उसे बताते हैं। तो पहली बार फकीर चंद सुगिया को ईटा भट्ठा में देखा था। चलिए, आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन है, आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25। यहाँ पर मैंने दो लाइन दिया हुआ है, दो वाक्य दिए हुए हैं। अब इसको आपको बताना है कि ये मतलब कि कौन से वाले कविता से मैंने लिया है, ठीक है। तो ये आपका क्या है, बौगिन कुम्मोय टुड़सिन धरओय मन गुसन कालर मेन ओय एरोय। तो ईद एका कत्थडंडी गही बकपून तली। तो ये किस कविता का वाक्य है, यही आपको बताना है। ऑप्शन नंबर A देखिए, जिया ख़ोंदख़री, या ऑप्शन नंबर B अड़ख़ा चेख़िल, या ऑप्शन नंबर C ख़ेख़लन कमआ सोना, या ऑप्शन नंबर D असारी करम। तो ये किस कविता का वाक्य है, ये आपको बताना है। बौगिन कुम्मोय टुड़सिन धरओय मन्न गुसन कालर मेन एरोय। इस तरीके से का क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक है, इस तरीके का क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इसलिए पूछ रही हूँ। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर B अड़ख़ा चेख़िल। तो अड़ख़ा चेख़िल का ये आपका वाक्य है, ठीक है। और अड़ख़ा चेख़िल के लेखक कौन है, ये आप लोग मुझे कमेंट में बताइएगा, ठीक है। अड़ख़ा चेख़िल का और असारी करम का भी बताइएगा, क्योंकि ये तो, और ये ख़ेख़लन कमआ सोना, ये तो मैंने आप लोग को बताया था, इसके लेखक इंद्रजीत उराँव हैं। और एक अभी मैंने बताया था जिया ख़ोंदख़री, इसके भी लेखक इंद्रजीत उराँव हैं। तो आप लोग मुझे अड़ख़ा चेख़िल के लेखक का नाम बताइएगा और असारी करम के लेखक के नाम बताइएगा, ठीक है। तो चलिए, आज की क्लास में बस इतना ही करेंगे। आप लोग अपना जो स्कोर है वो बताना ना भूलें, इससे मुझे भी पता चलेगा कि आप लोग की तैयारी किस दिशा में चल रही है, और इससे ये भी पता चलेगा कि आपकी तैयारी कैसे चल रही है और बाकियों की तैयारी कैसे चल रही है, है ना। आप बाकियों का भी स्कोर देख सकते हैं, तो वो भी बताएंगे, तो आप लोग अपनी तैयारी से उनकी तैयारी को कंपेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो स्कोर बताना बिल्कुल मत भूलिएगा, ठीक है। चलिए, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.